Hi girls, welcome back to my YouTube channel Blushing Beauty. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे, हैप्पी होंगे एंड सेफ होंगे। मैं आ गई हूँ एक नए वीडियो के साथ और आज की इस वीडियो में बात करने वाली हूँ how to do bridal facial at home. घर पे आपको दुल्हन का facial kaise karna है ये बताने वाली हूँ, तो आइए वीडियो करते हैं शुरू। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, उसकी आईडी Blushing beauty 42। कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं या आप इंस्टाग्राम या फेसबुक पे मुझे मैसेज करके पर्सनली बात कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूँगी कि आपका रिप्लाई करूँ। एंड आइए वीडियो करते हैं शुरू। कल से बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि आप अपना bridal facial घर पे ही करें, बट मेरा ये मानना है कि आप जो प्री ब्राइडल पैकेज लेते हैं वो 3 से 4 महीने का अगर आप ले रहे हैं तो आप 3 से 4 महीने पार्लर जा रहे हैं, उसके पहले का क्या मतलब, अगर आपकी शादी में 8 महीने या 1 साल है तो उसके पहले आप, मेरा मानना है कि जब से शादी तय हो गई है आप प्री bridal facial आप खुद पे घर से करने लगे। तो कैसे करना है वही मैं बताने वाली हूँ, तो आइए देखते हैं।
तो गर्ल्स यहाँ पे मैंने facial लिया हुआ है नेचर्स एसेंस के एंड मैंने तीन चार तरह के facial ले लिए हैं, गोल्ड, डायमंड, पर्ल। तो आप वो वाली वीडियो ज़रूर देखिएगा जिसमें मैंने हर facial के बारे में डिटेल में आपको बताया।
सबसे पहले मैं आपको ये बता देती हूँ, मेरी कॉम्बिनेशन स्किन है एंड कॉम्बिनेशन स्किन पे आप कोई भी facial कर सकते हैं, बट यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ क्योंकि विंटर्स चल रही हैं, विंटर्स में सबसे ज़्यादा हमारी स्किन ड्राई होती है। कॉम्बिनेशन स्किन के साथ भी ये भी प्रॉब्लम है कि ड्राई स्किन हो जाती है। तो यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ नेचर का facial एंड ये है फ्लॉलेस पपाया facial kit.
तो यहाँ पे है नेचर एसेंस की flawless papaya facial kit and इसके अंदर आपको फाइव स्टेप मिलते हैं। पहला होता है डी टेन थेरेपी, उसके बाद step one, two, three and four. तो डी टेन थेरेपी आपको पहले पंद्रह मिनट पहले मतलब लगानी होती है। डी टेन के बाद आप स्टेप नंबर वन कीजिए, step number two and three and four. अभी मैं आपको अपने फेस पे भी लगा के दिखाने वाली हूँ। ये पपाया facial kit है।
एंड ये जो पपाया facial kit है ये मुझे मिली है 260 रुपीज़ की, ऑनलाइन मैंने ली थी। एंड इसकी जो शेल्फ लाइफ है 3 साल तक है। छोटी सी किट है, 3 साल तक आप यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। एंड इसके अंदर आपको 4 स्टेप मिलते हैं, 1 2 3 4, वो मैं आपको करके दिखाऊंगी। एंड इसके अंदर आपको pre-facial prep मिलता है जो कि आपको, अ, facial स्टार्ट करने से 15 मिनट पहले लगाना है, वो भी आपको लगा के दिखाऊंगी। पपाया facial kit वो लोग यूज़ कर सकते हैं जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है एंड साथ ही साथ ये फ्रूट facial की तरह वर्क करता है, तो जिनकी ड्राई स्किन है वो यूज़ कीजिए, जिनकी ऑयली स्किन है वो ये वाला facial अवॉइड कर सकते हैं। एंड यहाँ पे ये कहना चाहूँगी कि पपाया facial आपकी टैनिंग रिमूव करता है, आपको ग्लो देता है, फ्लॉलेस लुक देता है, तो आप इसे ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिए।
तो जैसा कि आप देख रहे हैं ये है पपाया की facial kit एंड इसको मैं ओपन कर रही हूँ तो इस तरह से आप देखिए छोटे छोटे ट्यूब पैकेजिंग के अंदर facial kit होती है। चार स्टेप होते हैं एंड वन facial से पहले अप्लाई करने के लिए होता है। नाउ अब मैं सबसे पहला स्टेप करने वाली हूँ डी डी टेन थेरेपी करने वाली हूँ। आप ये फेशियल ब्लीच के बाद भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने ब्लीच नहीं की है तो आप डी टेन थेरेपी ज़रूर यूज़ कीजिए। ये डी टेन थेरेपी आपकी टैनिंग रिमूव कर देता है, डर्ट रिमूव कर देता है, एक फ्रेश लुक आता है आपकी स्किन में। अगर कोई भी सन टैनिंग बर्न वगैरह हो गया होता है तो उसे क्लीन कर देता है। तो इसे लगा के आपको कम से कम पंद्रह मिनट छोड़ना है, उसके बाद आपको इसको वाइप ऑफ करना है। आप किसी भी कॉटन के क्लोथ से, कॉटन से या वाइप से इसे रिमूव कर लीजिए, उसके बाद आप फेस वॉश कर सकते हैं। तो यहाँ मैं जल्दी जल्दी से अप्लाई कर ले रही हूँ और मैं अपने हाथों से ही अप्लाई कर रही हूँ। मेरा ये मानना है कि अगर आप ब्रश से अप्लाई करेंगे तो ब्रश में ना कुछ ना कुछ डर्ट होती ही है, आप वो ब्रश तुरंत वॉश करके तो यूज़ करेंगे नहीं, तो आप इसको हाथ से लगाइए। अब मैंने यहाँ फेस वॉश कर लिया है एंड फेस वॉश करने के बाद एकदम फ्रेश लुक लग रहा है। स्टेप नंबर वन में अब हम यूज़ करने वाले हैं क्लींजर। ये क्लींजर है, मतलब क्लींजिंग मिल्क की तरह ये वर्क करता है। तो बेसिकली करना क्या है, थोड़ी सी क्वांटिटी में लगा के अपने फेस पे थोड़ी सी रबिंग करनी है, मसाज करनी है। आप जेंटली हाथों से मसाज कीजिए एंड पाँच मिनट तक आप मसाज कर सकते हैं या लगा के छोड़ सकते हैं इसको। मैं हल्का हल्का सा रब कर रही थी क्योंकि लगा के छोड़ने से कोई फ़ायदा नहीं है, रब करेंगे तो वो डर्ट निकलेगी। तो हल्का हल्का जेंटली हाथों से रब करना है। यहाँ मैंने थोड़ी सी फास्ट फॉरवर्डिंग की हुई है, आप जेंटली हाथों से धीरे धीरे रबिंग कीजिएगा एंड कोई भी साइड इफ़ेक्ट हो या बर्निंग लगी तो आप तुरंत फेस वॉश कर सकते हैं। बट ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा फेशियल है, मैं हमेशा से यूज़ करती आई हूँ, तो आप इसे ज़रूर यूज़ कीजिए। नाउ इस तरह से पाँच मिनट अच्छे से रबिंग करनी है ताकि पूरी डेड सेल्स, आपकी डेड स्किन निकल जाए। थर्ड स्टेप है scrubbing, second step sorry second step है स्क्रबिंग। तो यहाँ पे स्क्रब यूज़ कर रही हूँ एंड स्क्रब यूज़ करने के लिए आप ध्यान रखिएगा, कभी भी स्क्रब आप डायरेक्टली स्किन पे मत लगाइएगा। आपको या तो फेस को पानी से धो लेना है, उसके बाद स्क्रबिंग करनी है, या फिर आप स्क्रब में थोड़ा सा पानी ऐड कर लीजिए, उसके बाद फेस पे लगाइए। मतलब एकदम डार्क, मतलब गाढ़ा स्क्रब नहीं लगाना है, वो आपकी स्किन को हार्श कर देगा। तो यहाँ पे तो यहाँ पे आपको स्क्रबिंग जो करनी है वो तीन से चार मिनट स्क्रबिंग करनी है, जेंटल हाथों से करनी है। ये स्क्रब आप नॉर्मली हफ्ते में एक बार कर सकते हैं। आप चाहे तो फेशियल के साथ यूज़ कीजिए, एल्स आप इस स्क्रब को वंस अ वीक यूज़ कीजिए, बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देता है। एंड स्क्रब तो कोई भी हो आपको मतलब डेड स्किन को निकाल देता है, एक इवन लुक आता है, क्लीन लुक आता है। और फेशियल का जो हर स्टेप का मतलब ही है कि आप अपनी स्किन से डेड सेल्स को रिमूव करके परफेक्ट स्किन ला रहे हैं, तभी वो ग्लो आता है। यहाँ मैंने पानी से फेस वॉश किया है, ना ज़्यादा गर्म पानी था ना ज़्यादा ठंडा था, नॉर्मल था। उससे वॉश करने के बाद मैं इसे अपनी फेस टॉवल से हल्का सा मोप कर रही हूँ। मुझे बहुत ही ज़्यादा फ्रेश स्किन लग रही है और इस टाइम मैंने कुछ भी नहीं लगाया, जस्ट फेस वॉश करके इसको मैंने मोप किया है। नाउ अब मैं थर्ड स्टेप पे जा रही हूँ। जो थर्ड स्टेप है वो आपको मसाज क्रीम है। मसाज क्रीम से आपको फेस पे मसाज करनी है। एंड फेस पे मसाज कैसे करनी है वो मैं आपको करके दिखाऊंगी। मसाज क्रीम यूज़ करने के बाद आप थोड़ा सा पानी की ड्रॉप्स ले लीजिए अपने हाथों में। अगर आपके पिंपल्स वगैरह ज़्यादा हैं तो आप इस स्टेप में मसाज करते समय टी ट्री ऑयल की ड्रॉप्स भी ऐड कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको जैसे आपको स्क्रब करना है वैसे ही मसाज करनी है। मसाज के कोई भी अलग से स्टेप नहीं होते हैं। आजकल मार्केट में ना सेल बेस्ड बैटरी वाले मसाजर आ गए हैं, फेस मसाजर। तो अगर आपके पास वो है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। बट मेरा मानना है कि हाथों से जो मसाज होती है वो कोई भी आर्टिफिशियल चीज़ नहीं कर सकती है। तो मैं तो हाथों से ही करना पसंद करती हूँ। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है मुझे। एंड मसाज क्रीम जो होता है वही मसाजिंग सबसे ज़्यादा बड़ा रोल प्ले करता है एक facial में। तो facial में जितने अच्छे से आप मसाज करेंगे, जितने जेंटल हाथों से और जितनी देर तक, उतना ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आएगा। कम से कम पंद्रह से बीस मिनट आपको मसाज करनी है। यहाँ मैं जल्दी जल्दी करके दिखा रही हूँ, एक दो घंटे की वीडियो नहीं दिखा सकती हूँ। तो ये मैंने पूरा कम से कम बीस से बाईस मिनट मसाज किया था। यही स्टेप फॉलो किए थे जो मैं आपको दिखा रही हूँ। तो इंडिविजुअल स्टेप आप फॉलो कीजिए। एंड यहाँ पे अपना फेस को मोप कर ले रही हूँ। ये कॉटन का क्लोथ है मेरा, उससे मैंने इसे वेट करके पोंछ लिया है। एंड now face wash करके आऊँगी मैं, उसके बाद आपको अपनी स्किन दिखाऊंगी। तो ये क्लीन हो चुका है। Now face wash करने के बाद ऐसा लुक आ रहा है। तो आप देखिए, अब नाउ मैं फोर्थ स्टेप जो कि लास्ट स्टेप है उसमें जाऊंगी। लास्ट स्टेप है आपका फेस पैक। फेस पैक बहुत ही ज़्यादा अच्छी चीज़ होती है एंड इसी से ग्लो आता है। जो ग्लो आता है वो फेस पैक से आता है। तो यहाँ पे इस क्वांटिटी में मैंने फेस पैक निकाल लिया है एंड इसको अपने फिंगर टिप से अप्लाई कर रही हूँ। पूरे फेस पे अप्लाई करूँगी और ऐसा नहीं करना है आपको बहुत ही कम क्वांटिटी में आप ले रहे हैं। आप सोच रहे हैं कि नहीं ज़्यादा टाइम चल जाएगा, हल्का सा लगा ले, नहीं, अच्छी खासी क्वांटिटी में आपको लेनी है, अच्छी खासी लेयर बनानी है ताकि ये आपके अंदर स्किन के अंदर जाए और अपना अच्छा रिजल्ट दे सके। ब्राइड आप लोग बिल्कुल भी इस चीज़ में कंजूसी मत कीजिएगा। हाँ, अगर शादी नहीं है, आप नॉर्मली करें तो आप हल्का फुल्का यूज़ कर सकते हैं। पार्लर्स में तो यही होता है, हल्की हल्की क्वांटिटी में लगा देते हैं और बोल देते हैं कि हाँ अच्छे से हो गया। लेकिन जो आप घर पे अच्छी क्वांटिटी यूज़ करके करेंगे वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। यहाँ फेस पैक लगाने के बाद ये मैं रिमूव कर रही हूँ, आपके सामने ही रिमूव कर रही हूँ ताकि आपको पता चल सके। कॉटन का क्लोथ जो है उसे मैंने वेट कर लिया है, उसके बाद रिमूव कर रही हूँ। तो आप या तो डायरेक्टली फेस वॉश कर लीजिए या रिमूव कर लीजिए, उसके बाद फेस वॉश कर लीजिए। कैसे भी आप कर सकते हैं, चॉइस आपकी है। कोई भी कमेंट हो आप नीचे पूछ सकते हैं। एंड इस फेस इसका परचेजिंग लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दूँगी एंड कूपन कोड वगैरह भी आपको दे दूँगी। यहाँ फेस वॉश मैंने कर लिया है एंड इस तरह का लुक आ रहा है। अपना फेस वॉश करने के बाद ड्राई कर लिया है, उसके बाद देखिए ऐसा लुक आ रहा है इस facial में। बहुत ही ज़्यादा नेचुरल क्लीन इवन लुक लग रहा है।
इसको आप 25 डेज़ में कीजिए।
बस यहाँ ये कहना चाहूँगी, ये जो facial kit है ये आप तीन बार यूज़ कर सकते हैं, थ्री टाइम्स आप यूज़ कर सकते हैं। मैं आराम से चार बार यूज़ कर लेती हूँ घर पे। तो आप खुद सोच के देखिए, ढाई सौ रुपये के अंदर आप तीन बार facial करवा रहे हैं, बहुत ज़्यादा affordable हो जाता है एंड लॉन्ग लास्टिंग भी है। आप खुद से कर रहे हैं तो हाइजीन पर्पज़ भी बहुत ज़्यादा रहता है इसमें एंड काफ़ी अच्छा रिजल्ट आता है। तो आप घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए इस तरह की facial kit एंड एक किट तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अगर अच्छा रिजल्ट आता है तो आप दोबारा परचेज़ कर सकते हैं। मैं तो मतलब हर मंथ यही किट्स यूज़ करती हूँ, चाहे वेडिंग हो या नहीं भी हो, रेगुलर बेसिस पे आप इसे यूज़ कर सकते हैं। Affordable भी है और काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट भी आता है। आप मेरी स्किन देख रहे हैं, अभी मैंने ये facial किया है एंड उसके बाद मैंने थोड़ा सा सीसी क्रीम लगा के लैडर लगा लिया है, ज़्यादा कुछ मेकअप नहीं किया, आप पास से देख सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा अच्छा लुक आ रहा है, एकदम बेस्ट फिनिशिंग मिल रही है। तो इस तरह की facial kit आप ज़रूर ट्राई कीजिए। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी होगी तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा एंड यूज़ करके आपके क्या रिजल्ट आए ये भी मुझे बताइएगा। Thank you so much for watching my video. Have a great day.